असलाम लेकुम गार्ड वैलकुम टू शोजीटा कुमीद है आप सब टीक होंगे जाना के हैं के टैन स्मार्ट यह कीज इसका मैने रिवीविट किया था कुछ दिन पहले और 15 दिन पहले मैंचैनी थी और यह पैंकि 1200 रुपया वो देते हैं और रिपेरिंग वाला करता कुछ भी नहीं है उसकी थोड़ी सी चार्जिंग पॉइंट्स की स्पाइव गरा करके वो वापीस दे रिता है अच्छा तकरीबन 15 दिन पहले ये मैंने पहनी थी 15 दिन पहले मैंने इसे चार्ज किया था चार्ज करके मैंने पहन ली थी और यूज कर रहा था मैं तकरीबन 15 दिन में मैंने बीच में क्रिकिट भी खेला होगा और स्वीमिंग वगरा भी की पानी में भी इसे लेके गया उस बिल्कुल डैड ही पढ़िया है जै देखें अब इसे मैं आप बी कर रहा हूँ बटन दुबा के लेकिन ये ओन नहीं हो रही और इसे मैं आपको चार्जिंग पर लगा के दिखा रहे हूँ चार्जिंग पर लगाने से भी इसके ओपर कोई sign वगरा शो नहीं हुआ चार्जिंग का इसकी port चेंज करके देख लिते हैं यह दूसरे switch में मैंने लगाया इसमें भी कोई sign शो नहीं हो रहा काफी सरे लोगों का यह issue हो जाता है लेकिन मसले वली बात नहीं है मैं आपको बताऊँगा किस तरह से आपने इसे solve करने है बेसिकली होता यह है कि जब कलाई के उपर हमें पसीनना आता है तो पसीनने की वज़ा से यह जो back side है point है इसके charging के इनमें पानी जमा हो जाता है पानी के वज़ा से इनके उपर rest आ जाती है जंग लग जाता है और जंग की वज़ा से वो current पास नहीं हो रहा होता और यह बिल्कुल dead हो जाती है बहुती easy method है जो आपको मैं इस वीडियो में बताने लोग हूँ एक बात आपने यार रखनी है कि जब भी smart watch में charging का issue हो तो आपने repairing वाले के पास जाने से पहले यह method जरूर यूज़ करने है अगर इससे आपकी smart watch ठीक ना हो तो फिर आपने repairing वाले के पास लेके जाने है सबसे पहले आपने कोई कपड़ा लेकर इसके जो charging के point है इने साफ कर लेने है अच्छी तरह ताकि इसके charging point के उपर जो layer आयू या जंग की पसीने की वज़ा से वो उतर जाए अच्छी तरह आपने किसी भी कपड़े के साथ इसे साफ कर लेना है यह समले हमारा step 1 है इसके जो charging के point है charging cable के वो भी आपने कपड़े से साफ कर लेने है अच्छी तरह क्योंके बास उकात इनके उपर भी जंग वगरा लग जाता है यह समले हमारा step 1 कंप्लीट हो गया है इसे हम charging पर लगा के देखेंगे के अब यह charge हो रही है के नहीं अगर ना होई तो फिर step 2 की तरफ चलेंगे लेन जी step 1 के बाद तो यह own नहीं हुई इसका मतलब है इसके उपर अभी भी जंग वगरा लगा हुआ है क्योंके इसे मैंने यूज ही काफी बुरे तरीके से किया था काफी जारा गर्मी भी थी पसीना आता रहा तो पसीने के विज़ा से इसकी जो हालत है वो ज्यादी खराप हुई पड़िया आप में से कुछ लोगों की स्मार्ट वोच तो कपड़े के साथ साफ करने से ये ठीक हो जाएगी चार्ज करना शुरू हो जाएगी अगर ना हुई तो फिर आपने ये स्टेप टू करना है स्टेप 2 में आपने मैटल की कोई ऐसी चीज लेनी है जिसकी नोक जो है वो बरीक हो इसकी नोक काफी बरीक है मुझे और कोई चीज नहीं मिली तो मैंने यही पकड़ दिया अच्छा अब आपने करना ये है कि इसकी ये जो बरीक नोक है इसके साथ आपने वोच के दोनों चार्जिंग के पॉइंट्स को साफ करना है यह देखें इस तरह करके आप दोनों पॉइंट्स को साफ करेंगे आपने जोर से इसे नहीं दुबाना जोर से दुबाएंगे तो वोच खराब भी हो सकती है scratchies आ सकते हैं back side पे तो इसलिए आपने बड़ी ऐतियात के साथ इसके दोनों points को साफ करना है क्योंकि साथ इसके sensor भी है उसके ओपर अगर scratchies वगरा आगे तो वो मसला हो सकता है अब आप एक चीज नोट करें कि जैसे जैसे मैं साफ कर रहा हूँ इसके निचे मुझे neat skin नजर आ रही है देखें उपर से इसके जो जंग लगा हुआ था वो उतर रहा है आइससा इससा इस तरह से आइससा इससा आपने इसके ओपर जो rest टाई हुए है वो सारी उतार ले नहीं है और ये metal की आप कोई भी चीज ले सकते हैं ये जरूरी नहीं है जो मैं यूज कर रहा हूँ वो ये आपने भी यूज करना है आप कोई सी भी ऐसी बरीक नोक वाली चीज ले सकते है metal की जिसके साथ ये साफ हो सके लेकिन आपने इसके जो ये point है इसकी जो charging की cable है उसके साथ भी करना है लेकिन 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 एक बात आप लोग ने याँ रखने है कि charging cable के point साफ करने से पहले आपने ये जो पीचे charger लगा हूँ है ये आपने उतार देना है अगर नहीं उतारेंगे तो होगा कुछ बहीं है बस जैसे वोच डैड हुई या उस तरह आप भी डैड हो जेंगे इस वैसे इहतियाद जो है वो जुरूरी है इस तरह से आपने केबल को पकड़ना है और साफ करना शुरू कर देना है क्योंके केबल के उपर मैगनिट लगा हुआ है और मैटल के साफ कर रहा हुँ तो मुझे फोड़ा सा मुश्किल हो रहा है साफ करने मैगनिट की वज़ा से तो इस तरह से आपने इसे अच्छी तरह से साफ कर लेना है इन पॉइंट्स को भी आपने जोर से दुबाना नहीं है अगर जोर से दुबाएंगे तो ये अंदर को जा सकते हैं और खराप हो सकते हैं तो बड़े अराम से आपने इसे करना है तो फाइनली हमने वोज के जो पॉइंट है वो भी साफ कर ली है और चार्जिंग केबल के पॉइंट भी साफ कर ली है और अब हम देखेंगे इसका फाइनल रिजल्ट किसका जो नतीजा है वो क्या निकलता है केबल जो है वो मैंने अडप्टर में लगा दिया अब जो चार्जिंग का पॉइंट है वो वोज के बैक सेट पे लगाते है फाइनली मैंने केबल लगा दिया बैक सेट पे अला का नाम लेके होगी है ओन ये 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 क्या बात है क्या बात है मेरी अब इसे थोड़ी दर चार्ज होने देते हैं चार्ज थोड़ी सी हो जागी फिर इसे मैं ओन करके आपको दिखाँगा इसे अभी इसी तरह रख देते हैं चार्जिंग के लिए तो इस तरह से अगर आपकी भी वोच अचानक से इस तरह चार्जिंग उसकी खतम होती है और वो डैड हो जाती है और फिर चार्ज नहीं हो रही होती और वीडियो बनाने का मकसर यही था कि यार यह जो इशू है ना यह काफी सरे लोगों के साथ आ रहा था क्योंकि मेरा स्टोर भी या उसके ओपर भी अक्सर कंप्लेन वगरा आ रही होती है कि स्मार्ट वोच चार्जिंग के बाद डैड हो या और उसके बाद वो चार्ज नहीं हो रही दोबारा तो उन्हें भी मैं यही मैथड बताता हूं कि कोई इशू नहीं है पसीने के विज़ा से यह मसला हो जाता है तो इस तरह से पॉइंट्स वगरा साफ करें कपड़े के साथ और मैथल के साथ तो ठीक हो जाएगी और वो ठीक हो जाती है और अगर आपकी स्मार्ट वोच यह मैथड यूज करने के बाद भी चार्ज नहीं हो रही तो फिर आप इसकी जो केबल है वो चेंज करके देखें क्यूंकि अक्सर केबल भी खराब हो जाती है किसी शोप विले के पास जाके यह किसी ओड़ से इसकी केबल लेकर लगार के आप चेक करने केबल का इश्यू तो नहीं है अगर केबल का भी इश्यू नहीं होता पिर भी नहीं चार्ज हो रही होती तो फिर आप इसे रपेरिणग वूरे के पास लेके जाएं वाले के पास लेके जाएं और फिर हो सकता है इसका कोई अंदर से बैटरी का यहां इसका जो चीप वगएरा वो खराब हुई हो अधर वाइस आपने यह जो यूज करके तसली करके फिर रिपेरिंग वाले के पास लेके जाना है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो अभी सबस्क्राइब करें ताके आपको मजीर भी अच्छे चेक गैजिट्स की वीडियो देखने को मिलती रहें